आज अध्याय टू, आखेट, खाद्य संग्रह से भोजन उत्पादन तक। इसमें सबसे पहले तुषार की कथा है। तुषार सर कथा जो है एग्जाम में तो आती नहीं है, तो यहाँ पर इसको हम अवॉइड करेंगे, ठीक है। अब सबसे पहला जो है आरंभिक मानव, आखिर वे इधर उधर क्यों घूमते थे? हम आगे पर ध्यान देते हैं। हम उन लोगों के बारे में जानते हैं जो इस उपमहाद्वीप में 20 लाख साल पहले, 20 लाख साल पहले रहा करते थे। आज हम उन्हें आखेटक खाद्य संग्राहक के नाम से जानते हैं। भोजन का इंतजाम करने की विधि के आधार पर उन्हें इस नाम से जाना जाता है। किसके आधार पर? भोजन का इंतजाम करने के आधार पर उन्हें इस नाम से जाना जाता है। आमतौर पर वह खाने के लिए जंगली जानवरों का शिकार करते थे, चिड़िया और मछलियाँ और चिड़िया पकड़ते थे, फल फूल दाने पौधे पत्तियाँ अंडे इकट्ठा किया करते थे, ठीक है। अब इससे ज़्यादा आखेटक खाद्य संग्राहक समुदाय के लोग एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते थे। क्यों? उसके कई कारण थे। अब इस कारण पर चर्चा कर लेंगे। पहला कारण इसमें से है कि अगर वे एक ही जगह पर ज़्यादा दिनों तक रहते तो आसपास के पौधों, फलों और जानवरों को खाकर समाप्त कर देते थे, इसलिए और भोजन तलाश में उन्हें दूसरी जगहों पर जाना पड़ता था। जैसे पहला कारण। अब इसी में दूसरा कारण, दूसरा कारण, दूसरा कारण यह कि जानवर अपने शिकार के लिए या फिर हिरण और मवेशी अपना चारा ढूंढने के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाया करते हैं, इसलिए इन जानवरों का शिकार करने वाले लोग भी इनके पीछे पीछे जाया करते होंगे, ठीक है। अब इसके बाद तीसरा कारण था कि यह हरे पेड़ों और पौधों में फल फूल अलग-अलग मौसम में आते हैं, इसलिए लोग उनकी तलाश में उपयुक्त मौसम के अनुसार अन्य इलाकों में घूमते होंगे। भाई अभी आम का मौसम है, उसका अमरूद का मौसम हो गया, तो आम के पेड़ एक जगह लगे, दो आम अमरूद के पेड़ दूसरी जगह लगे हुए हैं, तो उस मौसम के अनुकूल या पेड़ों खाने के अनुकूल वो लोग इलाकों में घूमते रहते होंगे। अब चौथा कारण, और सब चौथा कारण और सबसे महत्वपूर्ण कारण कि पानी के बिना किसी प्राणी या पेड़ पौधों का जीवन संभव नहीं है, नहीं होता। पानी झीलों, नदियों, तालाबों, नदियों में भी मिलता है। यद्यप कई नदियाँ और झीलों का पानी कभी नहीं सूखता, लेकिन कुछ झीलों नदियों में पानी बारिश के बाद ही मिल पाता है। इसलिए ऐसी झीलों और नदियों के किनारे, झीलों नदियों के किनारे बसे लोगों को सूखे मौसम में पानी की तलाश में उधर उधर जाना पड़ता था। जहाँ पर पानी की अव्यवस्था है, पानी कुछ समय ही मिलता है, तो उसका जब सूखा पड़ता है तो जितने भी लोग रहते होंगे वो दूसरे जाया करते होंगे, एक ये भी कारण है। फिर इसके बाद आता है आरंभिक मानव के बारे में जानकारी कैसे मिलती है। पुरातत्वविदों को कुछ, कुछ ऐसी वस्तुएं मिली हैं जिनका निर्माण और उपयोग आखेटक खाद्य संग्राहक के रूप में किया करते थे। यह संभव है कि लोगों ने अपने काम के लिए पत्थरों, लकड़ियों, हड्डियों के औजार बनाए हों। अब ये आशा कहती है कि उस समय लोगों ने पत्थरों, लकड़ियों और हड्डियों के औजार बनाए होंगे। चूँकि लकड़ियाँ कमज़ोर होती हैं, इतने सालों में दब के नष्ट हो गई हैं, हड्डियों हड्डियों का अस्तित्व भी खत्म हो गया। लेकिन जो पत्थर थे, पत्थर ज्यों के त्यों ही हैं। इनमें से पत्थरों के औजार बचे हुए हैं। कुछ औजारों का उपयोग फल फूल काटने, हड्डियों और मांस काटने तथा पेड़ों की छाल, जानवरों की खाल उतारने के लिए किया जाता है। कुछ के साथ हड्डियाँ या लकड़ियों के मुट्ठे लगाकर भाले और बाड़ बनाए जाते थे। कुछ औजारों से लकड़ियाँ काटी जाती थी। लकड़ियों का उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता था। ठीक, अब इसके नीचे आप दो हथियार बने हुए हैं पत्थर के, इनको देख लीजिए नुकीले। पत्थर के औजारों का उपयोग बाएं इंसान के खाने योग्य जड़ों को खोदने के लिए किया जाता था और जानवरों को खाल से बने वस्त्रों को सिलने के लिए किया जाता था। अब यहाँ पर देखो दो औजार बने हुए हैं, सिलने वाले और काटने वाले, दो औजार बने हुए हैं, एक एक दो। ठीक, देख लीजिए। करना। मानचित्र मानचित्र दो को देखो, लाल त्रिकोण वाले स्थान से पुरातत्व स्थल हैं जहाँ पर आखेटक खाद्य संग्राहकों के होने के प्रमाण मिले हैं। इसके अलावा भी कई स्थानों पर आखेटक खाद्य संग्राहक रहते थे। मानचित्र में सिर्फ कुछ गिने चुने स्थान ही चिन्हित किए गए हैं। कई पुरातत्व स्थल नदियों झीलों के किनारे पाए जाते हैं। इसे देखिए, देखिए कुर्नूल, ये कुर्नूल गुफाएं हैं। ठीक, ये इमाम गांव है, कुर्नूल गुफाएं और इमाम गांव। ठीक है, ये कुर्नूल गुफाएं हैं जहाँ आदमी रहते थे।
पर देख लीजिए आप। पत्थर के उपकरण बहुत महत्वपूर्ण थे, इसलिए लोग ऐसी जगह ढूंढते रहते थे जहाँ अच्छा अच्छा पत्थर, अच्छे पत्थर मिल सकें, कि पत्थर ही हथियार बनाने काम आते थे। शैल चित्रकला से हमें क्या पता चलता है? एक शैल चित्र, इस चित्र के बारे में बताओ। जिन गुफाओं में लोग रहते थे उनमें से कुछ की दीवारों पर चित्र हैं। इनमें कुछ सुंदर उदाहरण मध्य प्रदेश और दक्षिणी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और दक्षिणी उत्तर प्रदेश की गुफाओं में मिले चित्र हैं। इसमें जंगली जानवरों का बड़ी कुशलता से सजीव चित्रण किया गया है। ठीक है, अब इस, इनमें कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट इधर साइड में दिए होते हैं, ये देखिए। भीम पेटिका, आधुनिक मध्य प्रदेश, इन पुरास्थलों पर गुफाएं व कंदराएं मिली हैं। लोग इन गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि यहाँ उन्हें बारिश, धूप और हवाओं से राहत मिलती थी। ये गुफाएं नर्मदा घाटी के पास हैं। क्या तुम बता सकते हो रहने के लिए लोगों ने यह जगह क्यों चुनी? भाई जगह इसलिए चुनी थी, चुनी होगी क्योंकि जाड़ा, गर्मी, बरसात से राहत मिल सके और इसमें चुनने मतलब पत्थर के हथियार मिल सके, पाषाण हथियार मिल सके, जो सब मेन जरूरत थी। ठीक, तो इसलिए रहे होंगे। पुरास्थल उस स्थान को कहते हैं जहाँ औजार, बर्तन और इमारतों जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हों। ऐसी वस्तुओं का निर्माण उन लोगों ने अपने काम के लिए किया था। बाद में यह उन्हें वहीं छोड़कर या ज़मीन के अंदर, ऊपर, कभी-कभी समुद्र और नदी के तल में भी पाए जाते हैं। उन पुरास्थलों के बारे में अगले अध्यायों में पढ़ाया जाएगा। और पुरास्थल क्या है? जहाँ प्राचीन चीज़ें, बर्तन या औजार, इमारतें पाई जाती हैं, बस तो पुरास्थल है। फिर सबसे महत्वपूर्ण चीज़ आती है आगे, आग की खोज। जीवन के प्रारंभ से लेकर तक सबसे महत्वपूर्ण खोजों में से एक है आग की खोज। मानचित्र टू में कुरनूल गुफा ढूंढो, यहाँ राख के अवशेष मिले हैं। इसका मतलब यह है कि आरंभिक लोग आग जलाना सीख गए थे। आग का इस्तेमाल कई कार्यों के लिए किया गया होगा, जैसे कि प्रकाश के लिए, मांस को भूनने के लिए, खतरनाक जानवरों को दूर भगाने के लिए, इनका भी उपयोग किया हुआ होगा। फिर इसके बाद है नाम और तिथियाँ। हम जिस काल के बारे में पढ़ रहे हैं, पुरातत्वविदों ने उनके बड़े बड़े नाम रखे हैं। आरंभिक काल को पुरा पाषाण काल कहते हैं। यह दो शब्दों पुरा और प्राचीन पुरा और प्राचीन प्राचीन और पाषाण यानी पत्थर से बना है। यह नाम पुरास्थलों से प्राप्त पत्थर के औजारों के महत्व बताता है। पूरा पाषाण काल 20 लाख साल पहले से बारह हजार साल तक, 20 लाख साल पहले से बारह हजार साल तक माना जाता है। इस काल को भी तीन भागों में विभाजित किया गया है, आरंभिक काल, मध्यकाल एवं उत्तर पुरा पाषाण युग। पूरा पाषाण में तीन है, आरंभिक, मध्य और उत्तर। मानव इतिहास की लगभग निन्यानवे प्रतिशत कहानी इसी काल के दौरान घटित हुई, लेकिन इस काल का कोई लिखित प्रमाण कुछ काम नहीं। यह हम आशा करते हैं कि इतनी घटनाएं घटित होंगी। उस काल का कोई लिखित प्रमाण हम पर नहीं है या उसको पढ़ नहीं पाए अभी तक, उनकी भाषा को कम्युनिकेट नहीं कर पाए हैं। फिर इसके आगे बढ़ते हैं। जिस काल में हमें पर्यावरणीय बदलाव मिलते हैं उसे मेसोलिथ, उसे मेसोलिथ यानी मध्य पाषाण युग कहते हैं। इसका समय लगभग बारह हजार साल, बारह हजार साल पहले से लेकर दस हजार साल पहले तक माना जाता है। इस काल के पाषाण औजार आमतौर पर बहुत छोटे होते थे। इन्हें माइक्रोलिथ यानी लघु पाषाण काल, इन्हें माइक्रोलिथ या लघु पाषाण काल कहते हैं। प्रायः इन औजारों में हड्डियों या लकड़ियों के मुट्ठे लगे हंसिया और आरी जैसे औजार मिलते हैं। साथ साथ पूरा पाषाण युग वाले औजार भी इस दौरान बनाए जाते रहे हैं। अगले युग की शुरुआत लगभग दस हजार साल पहले, अगले युग की शुरुआत लगभग दस हजार साल पहले से होती है। इसे नौ पाषाण युग कहा जाता है। नौ पाषाण युग का क्या मतलब होगा? नौ माने नया, पाषाण माने पत्थर का। जब नए खोज होने लगी, जब नया युग आ गया उसको नौ पाषाण युग कहते हैं। ठीक, हमने कुछ स्थानों के नाम दिए हैं, अगले अध्याय में ऐसे अनेक नाम मिलेंगे। अक्सर हम पुराने स्थानों के लिए उन नामों का उपयोग करते हैं जो आज परिचित हैं, क्योंकि हमें ज्ञात नहीं है कि उस काल में इनके क्या नाम रहेंगे, तो कोई डाटा उपलब्ध नहीं है। लगभग बारह हजार साल पहले दुनिया की जलवायु में बड़े बदलाव आए और गर्मी बढ़ने लगी। इसके परिणाम स्वरूप कई क्षेत्रों में घास वाले मैदान बनने लगे। इसमें हिरण, बारहसिंघा, भेड़, बकरी और गाय जैसे उन जानवरों की संख्या बढ़ी जो घास खाकर जिंदा रह सकते थे।
जो लोग इन जानवरों को शिकार करते थे वे भी इनके पीछे आए और उनके खाने पीने के आदतों और प्रजनन के समय की जानकारी हासिल करने लगे। हो सकता हो तब लोग इन जानवरों को पकड़कर अपनी ज़रूरत के अनुसार पालने की बात सोचने लगे हों। साथ ही इस काल में मछली भी भोजन का महत्वपूर्ण थी। हम ये सोच ही सकते हैं, हमें कल्पना ही कर सकते हैं कि उस उस समय कैसे क्या हुआ होगा, अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि हमारे पास कोई लिखित दस्तावेज नहीं है, कोई कंफर्म जानकारी हमारे पास नहीं है। ठीक है। ठीक है, खेती और पशुपालन की शुरुआत। इसी दौरान उपमहाद्वीप के भिन्न भिन्न इलाकों में गेहूं, जौ और धान जैसे प्राकृतिक गेहूं जो धान जैसे प्राकृतिक रूप से उगने लगे थे। शायद महिलाओं और पुरुषों और बच्चों ने इन अनाजों को भोजन के लिए बटोरना शुरू कर दिया होगा। साथ ही वे यह भी सीखने लगे होंगे कि यह अनाज कहाँ उगते थे और कब पक कर तैयार होते हैं। ऐसा करते करते लोगों ने इन अनाजों को खुद पैदा करना सीख लिया होगा। इस प्रकार धीरे धीरे वह कृषक बन गए। खेती सीख के वो कृषक बन गए। इस तरह लोगों ने अपनों घर, अपने घरों के आसपास हरा चारा उगाकर जानवरों को आकर्षित करके उन्हें पालतू बनाया। तब चारा उगाकर उनको प्रलोभन देके उनको अपनी ओर अट्रैक्ट किया या पालतू बनाया। सबसे पहले जिस जंगली जानवर को पालतू बनाएगा वह कुत्ते का जंगली पूर्वज था। धीरे धीरे लोग भेड़, बकरी, गाय, सुअर से जानवरों को अपने घरों के नज़दीक आने को उत्साहित करने लगे। ऐसे जानवर झुंड में रहते थे, जानवर झुंड में रहते थे और ज़्यादातर घास खाते थे। अक्सर लोग इन अन्य जंगली जानवरों के आक्रमण से इनकी सुरक्षा किया करते थे। इस तरह धीरे धीरे ये पशुपालक बन गए। ठीक। क्या तुम बता सकती हो कि समय पहले कुत्तों को ही पालतू क्यों बनाया गया? अब बसने की प्रक्रिया, बसने की प्रक्रिया। लोगों द्वारा पौधे उगाने और जानवरों की देखभाल करने को बसने की प्रक्रिया का नाम दिया गया है। अपनाए गए ये पौधे तथा जानवर अक्सर जंगली पौधों तथा जानवरों से भिन्न होते हैं। इसकी वजह यह है कि बसने की प्रक्रिया की दिशा में अपनाए गए पौधों या जानवरों का लोग चयन करते हैं। लोग पौधों जानवरों का चयन करते हैं जिनके बीमार होने की संभावना कम रही हो। उन्हीं पौधों को चुनते हैं जिन्हें बड़े दाने और अनाज पैदा होते हों।
साथ ही उनकी मजबूत डंठलें अनाज के पके दानों के भार को संभाल सकें। ऐसे पौधों के बीजों को संभाल कर रखा जाता है ताकि फिर से उगाने के लिए उनके गुण सुरक्षित रह सकें। उन्हीं जानवरों को आगे प्रजनन के लिए चुना जाता है जो आमतौर पर अहिंसक होते हैं। इसलिए हम देखते हैं कि पाले गए जानवर तथा कृषि के लिए अपनाए गए पौधे जंगली जानवरों और पौधों से धीरे धीरे भिन्न होते गए। मिसा, मिसाल के तौर पर जंगली जानवरों की तुलना में पालतू जानवरों के दांत और सींग छोटे होते हैं। ये थोड़ा अंतर आया धीरे धीरे। फिर नीचे देखिए, बसने की प्रक्रिया में। बसने की प्रक्रिया पूरी दुनिया में धीरे धीरे चलती रही। यह करीब बारह हज़ार साल पहले शुरू हुई। वास्तव में आज हम जो भोजन करते हैं या उसी बसने की प्रक्रिया को जैसी है। कृषि के लिए अपनाई गई सबसे प्राचीन फसलों में गेहूँ तथा जौ आते हैं। उसी तरह सबसे पहले पालतू बनाए गए जानवरों में कुत्ते के बाद भेड़ बकरी आते हैं। कुत्ते के बाद भेड़ बकरी, अनाज में गेहूँ और जौ। जानवरों में पालतू को बना सबसे पहले कुत्ता, फिर भेड़ बकरी, और फसलों में गेहूँ और जौ सबसे प्राचीन है। अब इसके नीचे एक नवीन जीवन शैली आप इसे देख लीजिए। खाद्य संग्रह कैसे है? एक है बीज के रूप में, खाद के रूप में, उपहार के रूप में और भंडारण के लिए। चार चीज़ें हैं। एक तो बीज को इकट्ठा करने के लिए, बीज होंगे तभी अगले बार बोया जाएगा, फसल लगाएंगे। और खाद्य के रूप में यानी खाने के लिए अपने लिए, फिर जब हम अगले साल के लिए तैयार कर लेंगे, वह खा लेंगे, तो उसके बाद क्या था उपहार के लिए, किसी को देने के लिए। फिर चौथा क्या है भंडारण के लिए, उसके बाद जो होता है वो भंडारण के लिए। ठीक है, इस प्रकार एक नवीन जीवन शैली, इसको हम जानेंगे। तुम किसी पौधे के बीज को बो कर देखो, तुम पाओ पाओगे कि इसे विकसित होने में कुछ वक्त लगता है। इसमें कुछ दिन, महीने या फिर साल लग सकता है। इसलिए जब लोग पौधे उगाने लगे तो उनकी देखभाल के लिए उन्हें एक ही जगह पर लंबे समय तक रहना पड़ा था रहना पड़ा था। बीज बोने से लेकर बीज बो बीज बोने से लेकर फसलों के पकने तक, पौधों की सिंचाई करने, खरपतवार हटाने, जानवरों और चिड़ियों से उनकी सुरक्षा करने से बहुत से काम शामिल थे। कटाई के बाद अनाज का उपयोग बहुत संभाल कर करना पड़ता है। इन सब कारणों के कारण लोग बसने की प्रक्रिया में शामिल हुए, रुकने लगे।
अनाज अनाज को भोजन और बीज दोनों ही रूपों में बचा कर रखना आवश्यक था, इसलिए लोगों को उसके भंडारण की बात सोचनी पड़ी, क्योंकि भंडारण बचा कर रखना है तो भंडारण करना है। लोगों ने मिट्टी के बड़े बड़े बर्तन बनाए बनाए, टोकरियाँ बुनी, फिर ज़मीन में गड्ढा खोदा। जो होता क्या तुम्हें लगता है कि शिकारी या भोजन संग्रह करने वाले बर्तन बनाने, बनाते और उसका प्रयोग करते होंगे? जानवर चलते फिरते खाद्य भंडार। जानवर बच्चे देते हैं, इनकी संख्या बढ़ती है। अगर जानवरों की देखभाल की जाए तो उनकी संख्या तो बढ़ती ही है, साथ ही उनसे दूध भी प्राप्त हो सकता है, जो भोजन का एक अच्छा स्रोत है। यही नहीं, जानवरों से मांस भी मिलता है। दूसरों शब्दों में पशुपालन भोजन के भंडारण का एक तरीका है। जानवरों से और क्या क्या मिल सकता है? फिर आरंभिक कृषकों और पशुपालकों के बारे में पता करें। क्या तुम्हें कई नीले वर्ग दिख रहे हैं? इनमें प्रत्येक बिंदु उस जगह को दर्शाता है जहाँ पुरातत्वविदों को शुरुआती कृषकों और पशुपालकों के होने के साक्ष्य मिले हैं। ये पूरे उपमहाद्वीप में पाए गए हैं। इनमें सबसे महत्वपूर्ण पश्चिमोत्तर क्षेत्र में, आधुनिक कश्मीर में और पूर्वी दक्षिण पठार में पाए जाते हैं। वास्तव में ये निर्दिष्ट स्थान कृषकों पशुपालकों की बस्तियाँ थीं थीं या नहीं, इसे जांचने के लिए वैज्ञानिक खुदाई में मिले पौधों पशुओं की हड्डियों के नमूने का अध्ययन करते हैं। इनमें से सबसे रोचक जले हुए अनाज के दानों के अवशेष हैं। ऐसा लगता है कि वे गलती से या फिर जानबूझकर जलाए गए होंगे। वैज्ञानिक इस अनाज के दानों को पहचान कर सकते हैं। इस तरह हमें पता चलता है इस उपमहाद्वीप में, इस उपमहाद्वीप के विभिन्न भागों में बहुत सारी फ़सलें उगाई जाती रही होंगी। वैज्ञानिक विभिन्न जानवरों की हड्डियों की भी पहचान कर सकते हैं। पुरातत्वविदों को कुछ पुरास्थलों पर झोपड़ियों, घरों के निशान मिले हैं, जैसे कि बुर्ज होम, जैसे कि बुर्ज होम वर्तमान कश्मीर में के लोग गड्ढे के नीचे घर बनाते थे, जिन्हें गर्तवास, जिन्हें कि गर्तवास कहा जाता था। इनमें उतरने के लिए सीढ़ियाँ होती थीं। इसमें उन्हें ठंड के मौसम में सुरक्षा मिलती होगी। पुरातत्वविदों की झोपड़ियों के अंदर और बाहर दोनों स्थानों पर आग जलाने की जगहें मिली हैं। ऐसा लगता है कि लोग मौसम के अनुसार घर के अंदर या बाहर खाना पकाते होंगे, दोनों जगह होता है। फिर अब गर्तवास का चित्र बनाओ।
बहुत सारी जगहों में पत्थर के औजार मिले हैं। इनमें से कई ऐसे हैं जो पुरा पाषाण युगीन से गुण से भिन्न हैं, इसलिए इन्हें नवपाषाण नवपाषाण युग का माना जाता है। इसमें वे औजार भी हैं, इसमें वे औजार भी हैं जिनकी धार को और अधिक पैना करने के लिए उन पर पॉलिश चढ़ाई जाती थी। उखली और मूसल, उखली और मूसल का प्रयोग अनाज और वनस्पतियों से प्राप्त अन्य चीज़ों को पीसने के लिए किया जाता था। आज हजारों साल बाद भी उखली और मूसल का प्रयोग अनाज पीसने के लिए किया जाता है। उसी तरह प्राचीन प्रस्तरयुगीन औजारों का निर्माण और प्रयोग लगातार होता रहा। कुछ औजार हड्डियाँ भी बनाए जाते थे। ये कुछ औजार औजार बने हड्डियाँ बनी हुई हैं, इनको आप भली भांति देख लीजिए। ये नवपाषाण युग के हैं, इनको नवपाषाण युग के माना गया है। ठीक है। पुरा स्थलों में कई प्रकार के मिट्टी के बर्तन मिले हैं। कभी-कभी इन पर अलंकरण भी किया जाता था। बर्तनों का उपयोग चीज़ों को रखने के लिए किया जाता था। धीरे-धीरे लोग बर्तनों का उपयोग खाना बनाने के लिए भी करने लगे। चावल, गेहूं, दलहन जैसे अनाज जब आहार का महत्वपूर्ण हिस्सा बन गए थे के साथ साथ तब लोग कपड़े भी बुनने लगे थे। लोग बुनने इसके लिए कपास जैसे आवश्यक पौधे उगाए जा सकते थे। कपास के पौधे का उपयोग होने लगा था। ठीक, क्या ये परिवर्तन हर जगह एक साथ ही आ गए होंगे? ऐसी कोई बात नहीं है। एक तरफ जहाँ कई जगहों पर स्त्री पुरुष शिकार और भोजन संग्रह तो दोनों लोग काम करते थे, का काम करते रहे थे, वहीं अन्य लोगों ने हजारों सालों के दरमियान धीरे धीरे खेती और पशुपालन को अपना लिया। बहुत जगह लोग मौसम के मुताबिक बदल बदल कर अपनी जीविका चलाया करते थे। यहाँ देखिए, एक क्या तुम कल्पना कर सकते हो कि इस पात्र में क्या रखा गया होगा? एक मिट्टी का पात्र बर्तन बना हुआ है। ठीक है। सूक्ष्म निरीक्षण, मेहरगढ़ मेहरगढ़ में जीवन मृत्यु। यह ईरान जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण रास्ते बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है। मेहरगढ़ संभवतः वह स्थान है जहाँ की स्त्री पुरुषों ने इस इलाके में सबसे पहले जौ, गेहूँ उगाना और भेड़ बकरी पालना सीखा। यहाँ विभिन्न प्रकार के जानवरों की हड्डियाँ मिली हैं, जो हड्डियाँ मिली हैं। इनमें हिरण तथा सुअर जैसे जंगली जानवरों तथा भेड़ बकरियों की हड्डियाँ हैं।
मेहरगढ़ में इसके अलावा चौकोर तथा आयताकार घरों के अवशेष भी मिले हैं। प्रत्येक घर में चार या उससे ज़्यादा कमरे हैं। इनमें से कुछ संभवतः भंडारण काम आते रहे होंगे। मृत्यु के बाद सामान्यतः मृतक के सगे संबंधी उनके प्रति सम्मान जताते हैं। लोगों की आस्था है कि मृत्यु के बाद भी जीवन होता है, इसलिए कब्रों में मृतक के मृतक के साथ कुछ सामान रखे जाते थे। मेहरगढ़ में ऐसे कई कब्रें मिली हैं। ये मेहरगढ़ के एक घर का चित्र बना हुआ है। शायद ऐसा घर होते होंगे, चार कमरे बने होते होंगे, ये कंफर्म नहीं। ये कल्पना, एक कल्पना है कि मेहरगढ़ के घर ऐसे होते होंगे, ठीक है। एक कब्र में एक मृतक के साथ एक बकरी को भी दफनाया गया है। संभवतः इसे परलोक में मृतक के खाने के लिए रखा गया है। ये मृत, ये कब्र है। फ्रांस में गुफा की की गई चित्रकारी। अपने एटलस में फ्रांस ढूंढो। यह चित्र फ्रांस के गुफा का है। इस पुरास्थल की खोज लगभग सौ साल पहले चार स्कूली छात्रों ने की थी। इस तरह के चित्र लगभग बीस हजार साल पहले से लेकर दस हजार साल पहले के बीच बनाए गए थे। इनमें कई जानवरों के चित्र हैं। इनमें जंगली घोड़े, गाय, भैंस, गैंडा, रेनडियर, बारहसिंगा और सूअरों की गहरे चमकीले रंगों से चित्रित किया गया है। इन रंगों को लौह अयस्क और चारकोल से खनिज पदार्थों से बनाया गया होगा। यह संभव है कि इन चित्रों को उत्सवों के अवसरों पर बनाया जाता था या फिर इन्हें शिकारियों द्वारा शिकार पर निकलने से पहले कुछ अनुष्ठानों के लिए बनाया गया होगा। उपयोगी शब्द दिए गए हैं जिसमें उपयोग किया गया उपयोगी आखेटक, खाद्य संग्राहक, पुरास्थल, उद्योग स्थल, जहाँ उद्योग लगाए तो उद्योग स्थल है, जहाँ पर प्राचीन समय की वस्तु मिले हैं वो पुरा स्थल है। आवासीय स्थल, जहाँ पर हम रहते हैं वह आवासीय स्थल। पुरा पाषाण प्रारंभिक पाषाण है, मध्य पाषाण बीच का लघु पाषाण छोटा पाषाण है, कृषक माने खेती करने वाला, पशुपालक माने जानवरों को पालने वाला, नवपाषाण युग आधुनिक चल रहा है, कब्र जहाँ पर व्यक्ति को मरने के बाद दफनाया जाता है।
तुर्की ढूंढो। नवपाषाण युग के सबसे प्रसिद्ध पुरास्थलों में एक चाताल युग तुर्की में है। यहाँ दूर दराज स्थलों से कई चीज़ें लाई जाती थीं और उनका उपयोग किया जाता था। जैसे सीरिया में लाया गया चकमक पत्थर, सीरिया से लाया गया चकमक पत्थर, लाल सागर की कौड़ियाँ तथा भूमध्य सागर की सीपियाँ। ध्यान रहे, इस समय तक पहिए वाले वाहन का विकास नहीं हुआ था। लोग सामान खुद या जानवरों की पीठ पर लाद कर ले जाया करते थे। ठीक है, धन्यवाद, थैंक यू. कल फिर मिलेंगे पार्ट तीन के साथ।